लेकिन नीतीश कुमार का आना, आपको लगता है कि जो आपका इंडिया अलायंस है उसका कोई शक्ल फेस नहीं है, प्राइम मिनिस्टरियल फेस छोड़िए, कोई भी लीडर नहीं बन रहा है। क्या Nitish Kumar be that convener तौर से, खड़गे जी, कोई आपको लगता है इस तरह से कोई बन सकते हैं?
नहीं, मैंने कई बार कहा कि जो हमारा गठबंधन है उसके पास चॉइस है। आप यंग चाहें तो यंग मिलेगा आपको, कोई ओल्ड एज का आपको प्राइम मिनिस्टर पद चाहिए वो भी मिल जाएगा, महिला चाहिए वो भी है, कास्ट का चाहिए तो वो भी है। BJP के पास क्या चॉइस है? कोई चॉइस नहीं BJP के पास।
BJP के पास चॉइस ही चॉइस है। I mean they don't need another choice apart from Modi. उनके खिलाफ कौन है आपका?
लेकिन जो जब परिणाम आएगा और प्रधानमंत्री की रेस शुरू होगी तो अपने आप नाम सामने आ जाएगा।
ज्यादा ही कुछ नाम सामने आएंगे ना, प्रॉब्लम ये है आपकी जो खिचड़ी बनती है उसमें ही आप सारा
कोई ना कोई तो आएगा ही। और पहले भी इतिहास गवाह है, जिस समय परिवर्तन हुआ है तो बहुत सारे दल मिलके लड़े और जब प्रधानमंत्री की बात आई तो आपस में बैठ करके किसी न किसी को एक प्रधानमंत्री के पद के लिए तय कर दिया गया। हमें उम्मीद है चुनाव के बाद देश को प्रधानमंत्री अपने आप मिल जाएगा।
और जब आप कांग्रेस के साथ बैठते हैं नेगोशिएटिंग टेबल पे तो आपको ये नहीं याद आता कि यही लोग हैं जिन्होंने मेरे खिलाफ ईडी का केस शुरू किया था? आप मोदी को क्यों कोसते हैं? केस तो इन लोगों ने शुरू किया था।
मैं देश के हालात को देखता हूं तो जो कांग्रेस का रास्ता था उसी रास्ते पर BJP चल रही है। कांग्रेस भी खत्म हो गई थी, BJP भी खत्म हो जाएगी। ये तरीका कांग्रेस का था एक जमाने में, ईडी, इनकम टैक्स और इस तरह के लीडर्स की जांच कराने का। तो उसी रास्ते पर BJP चल रही है। BJP ने कांग्रेस से ही सीखा है ये सब कुछ।
तो फिर आप कांग्रेस के साथ किस कैसे बातचीत कर रहे हैं?
अब कांग्रेस में सुधार है, मैं समझता हूँ।
अच्छा, तो ये नहीं कि पोस्ट पोल अलायंस आप लोगों को सूट करेगा, क्योंकि अभी टाइम भी नहीं है। सीट कैसे आप सीट गठबंधन डिसाइड करेंगे? तीन चार महीने तो बचे हैं चुनाव के लिए। ये नहीं है कि पोस्ट पोल करें वो आपको ज़्यादा सूट करेगा।
अब क्योंकि आने वाले समय में मीटिंग होने जा रही है इंडिया गठबंधन की, उसमें बहुत सारे पहलुओं पर चर्चा हो जाएगी।
ये भी एक पहलू हो सकता है।
बहुत जल्दी मीटिंग होने जा रही है तो उन पहलुओं पर चर्चा हो जाएगी कि कैसे सीट किसको कितनी मिलनी है, कौन लड़ सकता है, उसका भी मैं समझता हूँ बैठ के सहमति बना लेंगे।
पहले भी आपने कांग्रेस के लिए दो सीट तो आप छोड़ते ही हैं, उनके जो उनकी जो वीआईपी सीट्स हैं, कुछ ऐसा आप उनको कितनी सीट्स देंगे? जैसे जितना हक है उतनी सीट्स, तो कितना हक लगता है आपको कांग्रेस का?
पूरे सम्मान के साथ सीटें मिलेंगी।
ये सम्मान वैल्यू हो रहा है या डी वैल्यू हो रहा है?
अब सम्मान संख्या से तो नहीं हो सकता, <laughs> सम्मान के साथ सीटें मिलेंगी उन्हें।
जैसे कि सम्मान के लिए बुलाया है तो आप एक छोड़ के दूसरी मीटिंग में जाते हैं, तो उसी तरह का सम्मान मुझे लग रहा है होने वाला है।
क्योंकि, अ, वहाँ सीटों का जब बंटवारा होगा तो जो अच्छा व्यक्ति होगा, जिसके पास, अ, अच्छा समीकरण होगा, उसी पे विचार किया जाएगा।
अच्छा अखिलेश जी, मैं आपको नेताजी के बाद मेरे ख्याल पहली बार ही शायद मिल रहे हैं हम, तो थोड़ा सा उनके बारे में आ, आपको क्या सबसे ज़्यादा याद होता है उनके बारे में? What do you feel miss most about him? Personal thing, political नहीं।
देखिए, जो, अ, Samajwadi Party आज दिखाई दे रही है, ये नेताजी की देन है। अ, नेताजी ने जीवन भर संघर्ष कर करके हम लोगों को यहाँ तक पहुँचाया है। अ, नेताजी की विरासत में हम लोगों को ये आंदोलन मिला है। ये हमारी इस और समाजवादियों की जिम्मेदारी बनती है कि इस आंदोलन को और कैसे आगे बढ़ाएँ और आगे कैसे लेकर के जाएँ। जहाँ तक नेताजी का सवाल है, मैं समझता हूँ वो देश के उस कड़ी के नेता थे जो ज़मीन से लेकर के ऊंचाइयों तक को जानते थे। वो हर समाज की हर दुख दर्द को समझते थे और सबसे बड़ी बात नेताजी के साथ थी कि वो अपने गांव और किसान को कभी नहीं भूले। यही मैं समझता हूँ उनकी सबसे बड़ी ताकत थी।
पर एट दिस थिंग तो थोड़ा सा आपका पर्सनल लॉस भी हुआ क्योंकि उनके पास uh, उतना टाइम नहीं था। You also, uh, मुझे याद है कि आपने अपना नाम भी खुद uh, जब आप स्कूल में गए थे तब uh, अपने आप खुद ही अपना नाम चूज़ किया था अखिलेश। तो इस तरह से पर्सनली क्या कनेक्ट था आपका कुछ उनको?
नहीं, पर्सनली क्या एक फादर और बेटे का जो कनेक्ट होता वही रहेगा।
Was he very स्ट्रिक्ट?
और
क्या आपको डर लगता था उनसे जब बच्चे थे? स्ट्रिक्ट थे, कैसे थे?
देखिए, स्वाभाविक है, आज के ज़माने के बच्चे अलग हैं, लेकिन जिस ज़माने में हम लोग थे पेरेंट्स से डरते थे, लेकिन इस ज़माने के बच्चे लगता है पेरेंट्स से नहीं डरते हैं।
तो अर्जुन और टीना और आदित्य नहीं डरते आपसे?
नहीं, इस ज़माने के बच्चे पेरेंट्स से डरते ही नहीं हैं।
पेरेंट्स डरते हैं बच्चों से।
इस ज़माने के बच्चे बहुत आगे हैं।
और थोड़ा सा आपके बारे में I am told कि आप जिम बहुत करते हैं, लेकिन सुबह सुबह आप खुद अपनी चाय भी बनाते हैं जिम करने से पहले।
नहीं नहीं, देखिए, चाय बनाने से लगता है प्रधानमंत्री बनते हैं। <laughs> तो ये, ये शौक मेरा पुराना हॉस्टल का है। जब हम लोग हॉस्टल में थे उसी समय का शौक है। तो जो लोग अपनी चाय खुद बना करके पीते हैं वो कभी भी दूसरे के हाथ की बनी हुई चाय नहीं पी पाएँगे।
इसीलिए आपने चाय नहीं छुई अभी तक। <laughs> और अखिलेश, थोड़ा सा अभी तो चुनाव आ रहे हैं, लेकिन जब बीच में थोड़ा सा टाइम था कोविड के टाइम, आप क्रिकेट का बहुत शौक है आपका, आपने खेला क्रिकेट, थोड़ा सा हमको अपने शौक के बारे में बताइए, हाउ do you रिलैक्स?
नहीं नहीं, अभी देखिए, अभी तो टाइम नहीं मिलता है, और एक टाइम था जब टाइम मिला करता था, इस समय टाइम नहीं मिलता है। और स्पोर्ट्स से मैं हमेशा जुड़ा रहा। मैं स्कूल टाइम में भी अपने ज़्यादातर स्कूल की जितनी भी टीम थी उन हर गेम में था। और मैं धन्यवाद देता हूँ मिलिट्री स्कूल के उस एटमॉस्फेयर को जहाँ पर बच्चों को हर खेल खेलने का मौका मिलता था। हॉकी हो, क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, टेनिस हो, बैडमिंटन हो, और सभी गेम, स्विमिंग है, एथलेटिक्स में, सभी में हम लोग हाउस के माध्यम से पार्ट लेते थे। और इधर मैं धन्यवाद दूंगा BJP को, जिन्होंने हमारा घर छीना, क्योंकि वहाँ बैडमिंटन कोर्ट हम लोगों ने बनाया हुआ था। तो कभी कभार शाम को बैडमिंटन खेल लेते थे, क्योंकि बाहर जा नहीं सकते हैं आजकल, मुश्किल है बाहर जाना। तो बैडमिंटन कोर्ट उन्होंने छीन लिया हमारा। उसके बाद से हमने एक लॉन टेनिस का कोर्ट बना लिया। तो BJP को धन्यवाद दूंगा कि इस उम्र में मुझे लॉन टेनिस सीखने का मौका मिला, और सीखे इसलिए क्योंकि BJP ने हमारा घर छीन लिया।
टेनिस में एक बैक हैंड स्ट्रोक होता है, तो मेरे ख्याल में ये एक बैक हैंड कॉम्प्लीमेंट दे रहे हैं आप BJP को।
नहीं, अब तो गेम ही आ गया है तो बैक हैंड और सभी गेम ही सीख गया मैं, लेकिन इसके लिए मैं धन्यवाद BJP को ही दूंगा।
अच्छा।